mid-day meal के लिए पहले हमने कोशिश की कि मिड डे मील का जो कॉरेस्पॉन्डिंग पैसा बनता है वो पेरेंट्स के अकाउंट में डाल दिया जाए ताकि बच्चों को अच्छा भोजन मिलता रहे। फिर इधर उधर से कई पेरेंट्स ने ही कहा कि जी पैसा तो देते हैं लेकिन पैसा तो कहीं भी खर्च हो जाता है, इसकी जगह अगर सीधे राशन दे दिया जाए। तो आज वो राशन देने की प्रक्रिया शुरू की जा रही है कि हर बच्चे के मुताबिक जितना राशन बनता है उतना छह महीने का राशन हर परिवार को दे दिया जाएगा ताकि बच्चे का पौष्टिक आहार, उसमें किसी भी तरह की कमी नहीं आनी चाहिए। जब लॉकडाउन हुआ था वो सबसे मुश्किल दौर था। मुश्किल अभी भी है कोरोना के टाइम में, लेकिन अभी कम से कम थोड़ी जिंदगी चल पड़ी है। लॉकडाउन में तो सब कुछ बंद हो गया था। उस लॉकडाउन के दौरान लोगों की रोजी रोटी बंद हो गई, नौकरी बंद हो गई, दुकानें बंद थी, इंडस्ट्री बंद थी, नौकरियां चली गई, ना टैक्सी चलती थी ना ऑटो चलते थे, बाजार बंद थे। ऐसे में गरीब आदमी कहां से पैसे लाए? और खास तौर से जो आदमी रोज कमाता है रोज खाता है उसके लिए तो खाने के लाले पड़ गए थे। वो दौर था जब सभी सरकारों के लिए परीक्षा का दौर था। कौन सरकार कितनी जिम्मेदार है, कौन सरकार इतने कठिन समय में अपने लोगों का ख्याल रखती है। और उस वक्त हमने पूरी कोशिश की कि हमारे लोगों को कम से कम खाने की दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हम किसी को बहुत ज्यादा तो नहीं दे सकते। तो उस दौरान दस लाख लोगों के लिए रोज खाना बनता था दिल्ली सरकार की तरफ से। स्कूलों में इंतजाम किया था, दिल्ली सरकार के जितने स्कूल थे, एमसीडी के स्कूल थे, वो भी खुलवा दिए, यहां भी बढ़ता था। दस लाख लोगों को रोज लंच और डिनर खाना पका के सरकार खिलाती थी। और उसमें कोई ये नहीं था भाई बीपीएल को कोई आ जाए, कोई आके, लंगर था एक तरह से, धर्म का काम था, कोई लाइन में लग जाए, कोई आके खाना खा ले। दस लाख लोग खाना खाते थे और उसको तब तक चलाते रहे जब तक लाइनें लगनी बंद नहीं हो गई। जब लोगों ने आना बंद कर दिया तभी बंद किया हमने वो। हर महीने तीन महीने तक, तीन या चार महीने तक एक करोड़ लोगों को दिल्ली के, एक करोड़ लोग मतलब दिल्ली की दो करोड़ की आबादी है, पचास परसेंट दिल्ली को हमने ड्राई राशन उनके घर उनको पहुंचाया था राशन की दुकानों के जरिए। गेहूं, चावल, दाल और तेल, ये उनके और मसाले, एक करोड़ लोगों को हमने तीन महीने तक हर महीने उनको ड्राई राशन दिया था ताकि कोई भूख ना मरे।